मुपी के फरुखाबाद जीने में बितिश सामराज्य की कड़वी यादों में से एक ग्राव खुदागंद स्तीत वस्तल है जहां अंग्रेज शाशन ने अपने सैन्य अधिकाली रॉबर्ट को 1857 के स्वतंतरतर संग्राम को दबाने में महत्वपूर्ण निभाने पर कर परुख क्रॉस देख किया था वही मुगलकाली मस्जित वसराय आज भी गवरफ शाली इतिहास की गवाई दे रही है दोनों स्तानों को पुरातत्वा विभाग में संदक्षित कर रखा है लेकिन रख रखाओ कि कोई सुद्ब नहीं ली पुरातत्वा विभाग के वहा किसी प्रकार गर निर्मान करने वसमारों को कुशती पहुचाने पर रोक लगाने संबंदित निर्देश लिके हैं हकिकत यह है कि पुरातत्वा विभाग इंजिनों विश्व धरूहर सब्ता मना रहा है इसके बाविजुत इन स्तानों की कोई सुद नहीं ली गए क्या नाम है आपका हमारा नाम शफिक उद्दीन है यह मजजिद कौन सी मजजिद है यह साही जामा मजजिद है खुदागाई यह कब बनी थी यह पांसो चालिस इचवी के लगवग बनी हुई थी और यह शेर्शा सूरी ने वनवाई थी और कम से कम इसको पहुने छेसो साल है होने को जा रहे हैं तो यहाँ पर जो शराय जो बनाऊ हुआ है रुखने की बिवस्था बन की गरी थी लोहों कि वहां बुसा बढ़ा हुआ है तो वहां कोई पुडातत वीवाग का कोई में अपना रखा हुआ ई लड़का में, लेकिन वो किस से यहां से लड़ाई ले अब सब दवंग लोग हैं यहां पर तो अब जिस का भूसा भ़रा हुआ है बहुत बई चारा लड़का क्या करे तो अब जब कोई एक्षन, जब लें कोई अधिकारी लोग, तो लड़के को भी थोड़ा सपोर्ट मिले, अब लड़का वेचारा के लग क्या कर रहा है। कुल मिला के बहुत पुरानी मजजित है ये। हाँ, बहुत पुरानी है, सदियों गुजर गणियों। उसका पुरातत विभाग विशेष ध्यान नहीं दे रहा है। आगरा निवर्सी है वो, तो यहां पर रहता है, उसकी छुट्टी है, तो आज उपलफ्द नहीं है, वो यहां पर, लड़का है यहां पर। लगवग कितने साल पुरानी होगी यह लगवग होगी पानसो और सट या चालिस, पानसो चालिस साल पहले दर्जाएं।